Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं teaching aptitude का एक Important Topic जिसका नाम है टीचिंग एड्स यानी कि शिक्षण सहायक सामग्री। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि एग्जैक्टली वो कौन-कौन सी सामग्री है, वो कौन-कौन सी चीजें हैं जो कि एक टीचर को अच्छी टीचिंग करने में हेल्प करती है। इस टॉपिक से हर बार किसी ना किसी सीरीज में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। इसी के साथ स्टूडेंट्स, अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हो तो मैं आपको बता दूं कि ugc net paper 1 का बिल्कुल new and fresh batch start हुआ है। एंड इस बैच की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें इंग्लिश एंड हिंदी आप किसी भी मीडियम में प्रिपेयर कर रहे हो पेपर 1 के लिए तो आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में यहाँ पे कंप्लीट हम 10 यूनिट्स करवाएंगे, वो भी 100% गारंटी के साथ। सो डेली पेपर 1 की फ्री क्लासेस हमारे चैनल पर, इसी यूट्यूब चैनल पर रात को 9 बजे होती हैं। एंड ये अभी तक इस लेक्चर सीरीज में हमारा लेक्चर नंबर 14 है। सो, अगर आप लोगों ने प्रीवियस 13 लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, वहां पे आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा जहां पे सारे प्रीवियस लेक्चर्स अवेलेबल हैं। तो जरूर उन लेक्चर्स को देखिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। एंड हर एक टॉपिक के साथ मैंने उसी से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी ऐड किए हैं, तो ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि किस लेवल का क्वेश्चन किस टॉपिक से पूछा जा सकता है। सो, इसी के साथ ये है teaching aptitude का कंप्लीट सिलेबस ugc net के अकॉर्डिंग। सो, आज जो हम डिस्कस करेंगे वो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, बट यहाँ पे आपको सिलेबस में अलग से कहीं नहीं मिलेगा, राइट right? इसी के साथ एक और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन मैं आपको ये देना चाहती हूँ कि ugc net paper 1 के साथ साथ पेपर 2 की तैयारी करना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि एक तो ये हमारा सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर होता है एंड ये 200 नंबर का पेपर होता है जिसमें कि हम बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। सो, इसके लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम आपके लिए कंप्लीट स्टडी मटेरियल लेकर आई है। इस स्टडी मटेरियल में आपको मिलेंगे full syllabus notes and most expected MCQs, वो भी 100% गारंटी के साथ। एंड ये सारे नोट्स एंड क्वेश्चंस जो है बिल्कुल अपडेटेड हैं। सो अगर आप लोगों की अभी तक कोई यूनिट्स मिस हो चुकी हैं, क्योंकि एग्जाम में समय कम है, सो आप लोग ये मोस्ट expected एमसीक्यूज कीजिए, एज इट इज क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो यहाँ पे आपके सामने टोटल 20 सब्जेक्ट्स की लिस्ट आप देख सकते हो। इसमें से जो भी आपका पेपर 2 का सब्जेक्ट है उसको चेक कीजिए एंड स्क्रीन पर दिए गए इस नंबर पर व्हाट्सएप की हेल्प से कांटेक्ट कीजिए। इसको आप लाइफ टाइम यूज कर सकते हो एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ 1500 रुपीज। तो जल्दी से इसको ज्वाइन जरूर कीजिएगा। सो, बढ़ते हैं अपने टॉपिक पे, जिसपे कि सबसे पहले हम देखेंगे कि टीचिंग एड्स यानी कि शिक्षण सहायक सामग्री एग्जैक्टली होता क्या है।
अब देखो स्टूडेंट्स, इसके नाम से क्लियर है Teaching Aids, यानी कि शिक्षण को एक टीचर, जैसे कि अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, तो वो कौन-कौन सी चीजें हैं जो कि मुझे हेल्प करती हैं आप लोगों तक मैं अच्छा नॉलेज पहुंचा सकूं, आप लोगों तक मैं अपनी टीचिंग स्किल्स अच्छे से पहुंचा सकूं। ठीक है, अब जैसे हम अगर ऑफलाइन बैच की बात करें, ऑफलाइन बैच की अगर बात करें तो इसमें Teaching Aids में आ सकता है जैसे कि, अ, चौक होता है, डस्टर होता है, बेंचेस होते हैं, स्कूल होता है, क्लासरूम्स होते हैं, ठीक है, अ, नोटबुक है, पेन है, ये सारे के सारे ऑफलाइन बैच में एक Teaching Aids के रूप में काम करते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर हम ऑनलाइन क्लासेस की बात करें, जैसा कि आप अभी मेरी क्लास अटेंड कर रहे हो, यहाँ पे Teaching Aids हैं, अ, जैसे कि मेरा लैपटॉप है, मेरा इंटरनेट कनेक्शन है, मेरे पास पेन टैब है, ये सारे के सारे Teaching Aids हैं। बुक्स होगी, नॉलेज हो गया, ये इंटरनल चीजें आती हैं, लेकिन आउटसाइड से एक्सटर्नल चीजें कौन सी हमें हेल्प करती हैं वो यहाँ पे हम इसके बारे में बात करते हैं। सो, इसमें जितनी भी स्टेटमेंट्स आपके सामने हैं ये एज इट इज एग्जाम में पूछी गई थी, तो देखते हैं इसमें क्या लिखा है। The main objectives of teaching aid is to involve the students, promote interaction and promote faster learning and better comprehension. अब देखो, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि Teaching Aids में अभी मैं पेन टैब यूज कर रही हूँ, इससे क्या हो रहा है, आप लोगों का थोड़ा सा अटेंशन मैं गेन कर पा रही हूँ। कैसे? अगर मैं, अ, पेन यूज ना करूं पहले तो वो स्टूडेंट्स होंगे जिनको पता ही नहीं चलेगा कि मैम कहाँ से कौन सा पॉइंट पढ़ रही है। दूसरा, अगर मैंने आपको कोई चीज समझानी है, मान लीजिए किसी, अ, ग्राफ की हम बात कर रहे हैं कि ग्राफ ऐसा है एंड ये इस लेवल पे अप डाउन अप डाउन जाता है, तो विदाउट पेन, विदाउट ये Teaching Aids मैं कैसे आप लोगों को समझाऊंगी। ऑफलाइन बैच की बात करें, बहुत सी चीजें ऐसी होती है जो कि विदाउट चॉक डस्टर इसके नहीं समझाई जा सकती। ठीक है, सो वो यहाँ पे यही बोला है कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व करना, इससे स्टूडेंट्स इंटरेक्ट हो सकते हैं हमारे साथ एंड फास्टर लर्निंग। जैसे जैसे हम आपको इमेजेस के साथ, ग्राफ्स के साथ, बोर्ड पे कुछ ड्रॉ करके बताते हैं, वैसे वैसे आप लोग अच्छे से और जल्दी समझ सकते हो। नेक्स्ट स्टेटमेंट में बोला गया है teaching aids produce a mental image for certain concepts and develop an interactive experience for learning inside them. अब जैसे मान लीजिए मैं आप लोगों को, अ, ये चीज आपने नोटिस की होगी, अगर आप हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हो तो मैं आपको बहुत बार बताती हूँ कि ये एक टीचर है, यहाँ पे ये बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, टीचर एक स्टूडेंट को इवैल्यूएट करते हैं। जैसे मैं ये टॉपिक मान लो आपको करवा रही हूँ, अब मैंने इस तरह से यहाँ पे टीचर ड्रॉ कर दिया, यहाँ पे मैंने स्टूडेंट्स ड्रॉ कर दिए, तो ये क्या कर रहा है, Teaching Aids की हेल्प से एक मेंटल इमेज आप लोग बना रहे हो कि ये कॉन्सेप्ट ऐसा हो सकता है। इससे क्या होगा, आप लोग और ज्यादा इंटरेक्ट हो पाओगे और जल्दी से चीजों को समझ पाओगे।
वही यहाँ पे लिखा है, it is helpful for students to become more involved, they can easily grasp the topic being taught. यानी कि छात्रों के लिए अधिक शामिल होने में ये मददगार है, वो आसानी से पढ़ाए जा रहे विषय को समझ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे बोला गया है, aids are the much better method for learning because they relate textual mat-, uh, matter with visual, audio and videos, thus enhance the learning in the meaningful way. So अब जैसे हम, uh, कुछ भी यूज ना करें, पेन यूज नहीं कर रही मैं, ब्लैक बोर्ड यूज नहीं कर रही मैं, चौक यूज नहीं कर रही, ना ही मैं आप लोगों को, अ, मैथ्स, मैं आपको मैथ पढ़ा रही हूँ, ना ही मैं नोटबुक में समझा रही, ना ही व्हाइट और ब्लैक बोर्ड में समझा रही हूँ, तो क्या होगा, तो आप लोग नहीं समझ पाओगे, कैसे समझोगे। सो ये सारी चीजें जैसे कि ऑडियो, वीडियो, ये सारी चीजें हेल्प करती हैं एक स्टूडेंट को जल्दी कॉन्सेप्ट समझने में, वैसे ही बाकी के Teaching Aids भी स्टूडेंट्स को हमेशा हेल्प करते हैं, राइट। सो आई होप यहाँ तक का कॉन्सेप्ट आप लोगों का बिल्कुल क्लियर है। एंड, uh, यहाँ पे एक और चीज मैं बताना चाहती हूँ, ये जैसे कि हमारा लेक्चर नंबर 14 है, सो प्रीवियस लेक्चर जो था जिसमें कि हमने डिस्कस किया था टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन, ठीक है। सो वहां पे स्टूडेंट्स आपको पता होगा कि वीडियो के बिल्कुल शुरू में ही मैंने आप लोगों के साथ एक क्वेश्चन शेयर किया था जिसमें कि formative, summative, norm reference and criterion referenced, uh, जो है टाइप्स पूछे गए थे इवैल्यूएशन के। सो, उसका आंसर मैंने आपको कमेंट में करने को कहा था। सो, उसका आंसर बहुत से स्टूडेंट्स ने दिया भी है, लेकिन, अ, बहुत से स्टूडेंट्स का आंसर गलत है। उसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर 1। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वापस जाके उस वीडियो को देखो, फर्स्ट क्वेश्चन को देखो, option number 1 there is the right answer. अब बात करते हैं कि इसकी नीड क्या होती है, राइट। Teaching Aids की क्यों जरूरत होती है। So teaching aids help in retaining concepts more permanently for those students who have the tendency to forget frequently. So बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं ना जो चीजें जल्दी भूल जाते हैं, तो उन लोगों के लिए Teaching Aids हमेशा हेल्पफुल रहते हैं। अब जैसे मान लीजिए मैं आप लोगों को, अ, कल के ही लेक्चर की अगर बात करते हैं तो मैंने पहले ही बताया था कि फॉर्मेटिव, अ, सॉरी कि नॉर्म रेफरेंस और क्राइटेरियन रेफरेंस इवैल्यूएशन में बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं एंड एग्जाम में भी क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि स्टूडेंट्स नहीं भी कंफ्यूज हो तो भी हो जाएंगे। तो वहां पे मैंने आपको इमेज की हेल्प से दो फोटोज लगाई थी, उसकी हेल्प से कॉन्सेप्ट समझाया था। सो, इस तरह से ये क्या था, वो इमेज क्या थी, वो एक टीचिंग एड थी, ठीक है। सो इससे उन स्टूडेंट्स को बहुत हेल्प मिलती है जो कि चीजें जल्दी भूल जाते हैं। अब आप लोगों को याद होगा जब भी हम लोग, अ, स्कूल में पढ़ते थे तो हमें ग्लोब की हेल्प से या फिर, अ, चार्ट में मैप बना होता था, इंडिया का मैप, उसकी हेल्प से बताया जाता था कि कौन से सिटी कहाँ है, कौन सा स्टेट कहाँ है।
तो ही आज हम, जैसे मैंने अभी मैप बोला तो आपने उसको विजुअलाइज जरूर किया होगा। मैंने कोई सिटी बोला, जैसे कि मैंने बोल दिया कि न्यू दिल्ली हमारे कैपिटल है, दिल्ली हमारा कैपिटल है, सो आप लोगों ने वहाँ पे उसको विजुअलाइज कर लिया होगा कि यस ये इंडिया का मैप है, यहाँ पे दिल्ली है, यहाँ पे कश्मीर है, इस तरह से आपने देख लिया होगा। तो ये चीजें कैसे आपने रिकॉल कर पाए आप लोग, क्योंकि वहाँ पे उस समय आपके टीचर्स ने, आपके पेरेंट्स ने Teaching Aids के रूप में मैप को यूज किया था, चार्ट को यूज किया था, राइट। सो आई होप अभी ये कॉन्सेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर हो चुका है इस चार्ट और ग्लोब वाले एग्जाम्पल के साथ। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट नीड है इसकी, teaching aids can motivate the student for learning and encourage to develop deep insights of the matter. यानी कि किसी टॉपिक को और ज्यादा गहराई में समझने के लिए ये हेल्प करता है। फिर से मैं वही एग्जाम्पल आपके लिए लेकर आती हूँ, जैसे कि मान लीजिए मैं आप लोगों को कुछ वर्ल्ड मैप से रिलेटेड कुछ बताना चाहती हूँ। आप लोगों को अगर मैं ऐसे बताऊं कि ऐसे इंडिया है, इंडिया के साथ में पाकिस्तान है, उसके साथ में दूसरी तरफ आपको चाइना मिल जाएगा, तो इस तरह से आप इमेजिन नहीं कर पाओगे। लेकिन वही उसी चीज को अगर मैं आपको ग्लोब की हेल्प से समझाऊं, आपके सामने क्लास में ग्लोब लेकर आऊं, तो स्टूडेंट्स कितने इंटरेस्ट के साथ देखेंगे, उस मैटर पे और ज्यादा इंटरेस्ट उनको बढ़ेगा, वो देखते देखते उसको बार बार देखेंगे, गोल गोल घुमा के देखेंगे और कंट्रीज को भी सर्च करेंगे। इस तरह से वो चीजें और अच्छे से याद रख सकते हैं। सो टीचिंग एड ही है ये एक example. Teaching aids are helpful for students in increasing their conceptual thinking. किसी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए Teaching Aids एक बेस्ट एग्जाम्पल है, एक बेस्ट मेथड है। And also teaching aids help to increase the learning faster and accurate. ये चीजें मैं आपको बता चुकी हूँ कि जल्दी से हम चीजों को सीखते हैं, बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ हमारे माइंड में उस चीज की एक इमेज बन जाती है जिसको हम कभी नहीं भूल सकते, राइट। अब नेक्स्ट बात करते हैं टाइप्स ऑफ Teaching Aids की। ये एक ऐसा टॉपिक है, एक ऐसा सेक्शन है जहां से हर साल एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, या तो बेसिक डेफिनेशन आएगी या फिर टाइप्स आएंगे। सो ट्रेडिशनल एड्स की बात करें, जैसे कि पहले बुक्स के साथ बताया जाता था, periodicals, black board, chalk board, white board, ये सारे टीचिंग लर्निंग एड्स होते थे। अभी हम लोग विजुअल एड्स को ज़्यादा यूज करते हैं। सो इसमें फिगर्स हैं, चार्ट्स हैं, poster, model, graph and uh, any other type of graphics such as diagrams, cartoon, infographs, cutouts, bulletin board, flannel board, globe, object, picture, map, etcetera. ये सारे विजुअल एड्स हैं। विजुअल एड्स का मतलब होता है जो चीज हमारे सामने है हम उसको टच करके देख सकते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं बार-बार आपको ग्लोब ही बता रही हूँ।
अब जैसे अगर हम लोग हिस्ट्री की बात करें कि मान लीजिए हिस्ट्री का कोई टॉपिक है, मैं आपको समझाना चाहती हूँ, लेकिन नहीं स्टूडेंट समझ पा रहे एंड इन केस अगर वो एरिया जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो किसी पर्टिकुलर चीज हमारे बिल्कुल आसपास है, तो हम अगर स्टूडेंट्स को वहां ले जा करके उस चीज के बारे में बताएंगे, उनको वहां जा करके वो दिखाएंगे, जैसे कि मान लीजिए हम रानी लक्ष्मीबाई की बात करते हैं, सो अगर मैं वहां पे एक स्टोरी की तरह आप लोगों को बताऊंगी, ठीक है, अगर मैं एक रोल प्ले करके आप लोगों को बताऊंगी, एक एक्ट करके आप लोगों को बताऊंगी कि रानी लक्ष्मीबाई क्या थी, कैसे कैसे था, ये एक मूवी के रूप में आपको वो चीजें दिखाई जाएं तो आप हमेशा याद रख सकते हो, अदरवाइज वो चीजें डिफिकल्ट होती हैं। तो ये सारी आती हैं विजुअल एड्स या फिर उसको हम ऑडियो विजुअल एड्स भी बोलते हैं। देखो ये फिल्म है, ये टेलीविजन है, ये सारे ऑडियो विजुअल एड्स के अंदर आते हैं जो भी मैंने अभी आपको बताया है। सिर्फ ऑडियो एड्स में आता है जैसे कि teaching machine, radio, tape recorders, ये सारी चीजें। अभी जैसे मैं आप लोगों को ये सारी चीजें ड्रॉ करके बताती हूँ, हाईलाइट करके बताती हूँ, अगर मैं ये ना करूँ, मैं सिर्फ चीजों को पढ़ती चलूं, ठीक है, जो सामने लिखा है बस रीड करते जा रही हूँ और आगे निकलती जा रही हूँ, तो ये भी एक ऑडियो एड हो जाएगा। अभी तक ये ऑडियो विजुअल एड चल रहा है, ठीक है। सो विजुअल एड होता है मोशन पिक्चर्स, प्रोजेक्टर, ये सारी चीजें, राइट। सो आई होप यहाँ तक का कॉन्सेप्ट जो है वो बिल्कुल क्लियरली आप लोग आ, सभी स्टूडेंट समझ चुके हो। इसके आगे अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। इसी के साथ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन ये भी है कि ugc net paper 1 जो स्टूडेंट्स अभी एग्जाम देने वाले हैं, जो कि 20 से 30 सितंबर के बीच में है, उन स्टूडेंट्स के लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम लेकर आई है 30 days guaranteed selection crash course. ये 100% गारंटी के साथ हम आपको देते हैं। सो इसमें हम आपको इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में ये क्रैश कोर्स मिलता है, जिसमें कि टोटल 10 यूनिट्स एंड पेपर 1 की सारी हम कवर करवाएंगे। कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो लेक्चर्स हैं जिसमें हमारा मेजर फोकस रहेगा उन टॉपिक्स पे जो कि most repeated and most expected होते हैं, जिसको कि हम स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स के साथ आपको लेकर आपके सामने लेकर आते हैं। इसके साथ ही गारंटेड प्रैक्टिस क्वेश्चंस हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं, जिससे कि आपको एक आइडिया हो जाता है कि किस लेवल के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। एंड ये प्रैक्टिस क्वेश्चन से आप लोगों की रिवीजन, आप लोगों की फाइनल प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो सकती है। सो, जल्दी से इसको आप लोग ज्वाइन कीजिए। इसके लिए आपको स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप की हेल्प से कांटेक्ट करना होगा। एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ 3500 रुपीज। तो जल्दी से जल्दी इसको ज्वाइन कीजिए। सो आई होप आज का ये लेक्चर आपको पसंद आया है एंड जो भी कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको बताए हैं वो क्लियर हो चुके हैं आपके सामने। सो पेपर 1 या पेपर 2 के किसी भी कोर्स, किसी भी स्टडी मटेरियल की ज्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट जरूर कीजिएगा। So thank you so much for watching this video and I wish you all the best.